नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका Gyan Ka Adda यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों मैं हूं मनोज और आप पढ़ रहे हैं जनरल Science की क्लास। आज की इस क्लास में रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में पूरी डिटेल से आप पढ़ेंगे। इसमें आप पढ़ेंगे हृदय के बारे में, heart के बारे में पूरी डिटेल आप पढ़ेंगे। उसके साथ में रक्त वाहिकाएं, धमनी और शिराओं के बारे में पूरी डिटेल से आज की इस क्लास में आपको पढ़ने को मिलेगा। दोस्तों कल की जो क्लास थी उसमें हमने पढ़ाया था आपको रुधिर कोशिकाएं, रक्त समूह, धमनी शिराएं, रक्त के समूह तथा रक्त के कार्य, इसके बारे में पूरी डिटेल से कल की क्लास में पढ़ाया गया था। यदि वो क्लास आपने अटेंड नहीं की हो तो आप playlist में जाके उसका लिंक आपको मिल जाएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, वहां क्लिक करके कल वाली क्लास भी आप अटेंड कर सकते हैं। ये जो दोनों टॉपिक हैं ये आपस में एक दूसरे के मर्ज हैं, एक दूसरे टॉपिक एक दूसरे से लिंक हैं। कल वाला टॉपिक आप पढ़ेंगे तो आज वाला टॉपिक आपको बहुत अच्छी तरीके से याद हो जाएगा, और आज वाला पढ़ेंगे तो उसका कुछ पार्ट आपको कल वाले टॉपिक में मिल जाएगा। इसी प्रकार से रेगुलर हमारे चैनल पर Science की क्लास होती है जिसमें रोज एक टॉपिक पढ़ाया जाता है और इसके साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और मॉडल पेपर की तैयारी भी करवाई जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। रक्त परिसंचरण क्या होता है? रक्त परिसंचरण तंत्र विभिन्न अंगों का एक संयोजन है जो शरीर की कोशिकाओं के मध्य गैसों, पचे हुए पोषक तत्वों, उत्सर्जी पदार्थों आदि का परिवहन करता है। मानव के बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है जिसमें रक्त, हृदय वाहिनियां सम्मिलित होती हैं। कहने का मतलब यह है मनुष्य में बंद रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। कुछ जीव जंतु ऐसे भी होते हैं जिनमें खुला रक्त परिसंचरण पाया जाता है, जैसे केंचुआ। लेकिन मनुष्य में कैसा परिसंचरण तंत्र होता है? बंद रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। इसमें हृदय होता है, वाहिनियां होती हैं। और आगे इसी आज की इस क्लास में ही हम पूरी डिटेल से पढ़ेंगे हृदय और वाहिनियों के बारे में। रक्त के अलावा एक अन्य जो द्रव्य है वो होता है लसिका, और इसके परिवहन का मुख्य भाग होता है, इसका हिस्सा होता है। लसिका एक तंत्र द्वारा गमन करता है और ये खुला तंत्र होता है। अब देखो इस डायग्राम में आपको समझ में आ जाएगा कि रक्त का जो परिसंचरण होता है वो कैसे होता है। बहुत अच्छा डायग्राम है, आपको इस डायग्राम के माध्यम से याद करने में बहुत आसानी रहेगी। यहाँ पे देखिए, ये है फुफ्फुस के लिए फुफ्फुसीय धमनी, फुफ्फुसीय कोशिकाएं, फुफ्फुस से फुफ्फुसीय शिराएं, ये हैं शिराएं, ये महाशिरा, ये शरीर को महाधमनी, और उसके द्वारा अलावा ये केशिकाएं हैं। ये रक्त परिसंचरण के लिए मुख्य पार्ट होते हैं।
अब बात करते हैं हृदय की। हृदय क्या होता है? हृदय दोस्तों पेशीय ऊतकों से बना मानव हृदय मांसल, खोखला तथा बंद मुट्ठी के आकार का लाल रंग का अंग होता है और यह एक दोहरी भित्ति के झिल्ली में आवरण द्वारा घिरा रहता है। इसे हृदय आवरण भी कहा जाता है और इसमें हृदय आवरणी जो है उस वो द्रव्य पाया जाता है और यह द्रव्य हृदय की बाहरी आघातों से क्या करता है, रक्षा करता है, प्रोटेक्शन करता है। डायग्राम में हृदय का चित्र आप देखिए, यहाँ पे ये महाधमनी है और शरीर के ऊपरी भाग में महाशिरा, दायां आलिंद, ये बायां आलिंद, उसके साथ में फुफ्फुस धमनियां और फुफ्फुस सिरें, और ये है दायां निलय और ये बायां निलय। रक्त मनुष्य हृदय में दो निलय और दो आलिंद होते हैं, एक दायां आलिंद, एक बायां आलिंद तथा एक दायां आलिंद व एक बायां निलय और एक दायां निलय। हृदय के चार कक्ष पाए जाते हैं, ऊपरी दो अपेक्षाकृत छोटे होते हैं। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। हृदय के चार कक्ष पाए जाते हैं, ऊपरी दो अपेक्षाकृत छोटे होते हैं तथा आलिंद कहलाते हैं और नीचे दो भाग जो होते हैं ये बड़े होते हैं जिनको निलय कहा, कहा जाता है। अतः लंबवत रूप से हृदय को बाएं व दाएं भाग में बांटा जाता है, दायां हृदय और उसके साथ में बायां हृदय। दोनों भागों में एक आलिंद और एक निलय मिलता है। आप याद रखिए, एक आलिंद पाया जाएगा और एक निलय पाया जाएगा, चाहे लेफ्ट साइड हो चाहे राइट साइड हो। लेफ्ट की बात करें तो एक हृदय, एक सॉरी एक आलिंद और एक निलय, और यदि राइट की बात करें तो एक आलिंद और एक निलय पाए जाएंगे इसमें। और उसके साथ में एक ध्रुवीय कपाट जिसे माइट्रल वाल या बाया एट्रियोवेंट्रिकुलर एवी वाल्व भी कहा जाता है। दाहिनी ओर के निलय व आलिंद के मध्य त्रिवलक एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल, वॉल जो है वो पाए जाते हैं और ये कपाट रुधिर को विपरीत दिशा में जाने से रोकते हैं और कपाट के खुलने व बंद होने से लब डब की आवाज आती है। और दाएं व बाएं आलिंद व निलय आपस में पेशीय झिल्ली से पृथक होते हैं। आलिंद व निलय वे रूप से संकुचन व शिथिलन की क्रिया में संलग्न रहते हैं और इस क्रिया से हृदय शरीर के विभिन्न भागों में रक्त पंप करता है और शरीर से शुद्ध अवशिष्ट पदार्थ रक्त महाशिराओं के द्वारा दाएं आलिंद में आता है। दाएं आलिंद में एकत्रित होने के पश्चात ये वाल खुल जाते हैं तथा आलिंद के रक्त दाएं निलय में प्रवेश कर जाते हैं।
दाएं निलय के संकुचित होने पर यहां से फुफ्फुस धमनियां रक्त को फेफड़ों में ले जाती हैं और फेफड़ों में श्वसन प्रक्रिया द्वारा रक्त ऑक्सीजन क्रिया के द्वारा शुद्ध होता है। अब बात करते हैं रक्त वाहिकाएं कौन कौन सी होती हैं। धमनी और शिराएं दो रक्त वाहिकाएं होती हैं। धमनियां क्या होती हैं? वे वाहिकाएं जिनमें ऑक्सीजनीकरण साफ रक्त प्रवाहित होता है, धमनी कहलाती हैं और ये हृदय से रक्त को आगे पहुंचाती हैं। यदि बात करें हम शिरा की, तो शिराएं वे वाहिकाएं जिनमें विऑक्सीजनीकृत अवशिष्ट युक्त रक्त प्रवाहित होते हैं, ये रक्त को हृदय की ओर ले जाती हैं और रक्त वाहिनियां ऊतकों अंगों में पहुंचकर कोशिकाओं का विस्तृत समूह बनाती हैं। तो दोस्तों आज के Science के टॉपिक में आपने पढ़ा हृदय के बारे में, उसके साथ में रक्त वाहिकाएं के बारे में, आलिंद और निलय के बारे में पढ़ा। आप चैनल को नियमित रूप से जो क्लास होती है वो अवश्य अटेंड करें और अभी तक आप चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो घंटे के निशान पर क्लिक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। Thank you so much, all the best.